तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आप अपने चैनल को जीरो से हीरो कैसे बना सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बहुत से लोगों की कमेंट्स Instagram पर आई हैं, बहुत से लोगों की कम्युनिटी पोस्ट पर कमेंट्स आई हैं कि सर जब हम अपने चैनल को सर्च करते हैं या फिर कोई भी हमारे चैनल को सर्च करता है तो बहुत ही मुश्किल से उस चैनल को फाइंड कर पाते हैं, या फिर यूज़र नेम वगैरह एक्यूरेट लिखते हैं तब हम फाइंड कर पाते हैं। मतलब चैनल की ब्रांडिंग किसी भी तरह से नहीं हो पा रही है, ना ही ज़्यादा चैनल पॉपुलर हो पा रहा है। और अगर चैनल हमारा अच्छा खासा subscribers का भी है तो लोग उसको नोन में नहीं लेते हैं, ज़्यादा अच्छा खासा ब्रांड नहीं बन पाता है। तो आज इसी टॉपिक पर हम आपके चैनल के लिए बात करने वाले हैं कि अगर आपका चैनल पे subscribers भी ज़्यादा हैं फिर भी वो ब्रांड नहीं बन पा रहा है, या फिर आपने स्टार्ट किया है तो आपको कैसे चैनल बनाना चाहिए जिससे वो आगे चल के एक ब्रांड बन जाए। जैसे कि बहुत से चैनल है, मैं यहाँ पर चैनल का नाम बताना चाहूँगा, हो गए सौरभ जोशी, Digitech Sir, या फिर टेक्निकल गुरुजी, या फिर महात्मा जी टेक्निकल, मनोज डे, बहुत से ऐसे चैनल हैं जो कि ब्रांड बने हुए हैं और अपने एक नाम से पहचाने जाते हैं। यहाँ पर ये ब्रांड क्यों बने हुए हैं, इन सारी चीज़ों की एक खास वजह है। अगर आप अपना चैनल बनाते हो और उस वक्त आप ये चीज़ें नहीं करते हो तो आपका चैनल कभी भी ब्रांड नहीं बन पाएगा, या फिर आप चैनल अच्छा खासा आप चला रहे हो, subscribers बढ़ चुके हैं लेकिन वो ब्रांड नहीं बन पाया, तो वो चीज़ें अभी पॉसिबल हो तो चेंज कर दो। चलिए आज हम बात करते हैं आप अपने चैनल को जीरो से हीरो कैसे बना सकते हो। देखिए कुल पांच चीजें हैं, अगर आप इन पांच चीजों पे फोकस करो और इन पांच चीजों को पहले से अच्छे से वेल मेंटेन रखोगे तो कभी भी आपके चैनल पर कोई प्रॉब्लम्स भी नहीं आएगी, आपका चैनल ब्रांड बन जाएगा और अच्छी खासी सर्च में भी आ जाएगा। दूसरे अदर जो सर्च इंजन होते हैं उन पर भी आपका नाम चलने लगेगा। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे चैनल के नेम को लेकर। देखिए यहाँ पर मैं किसी भी चैनल का स्पेसिफिक नाम नहीं लूंगा। अगर मेरे मुंह से कोई भी ऐसा नाम निकलता है जिस पे एग्जिस्ट करता है कोई चैनल तो उसके लिए मैं पहले से सॉरी बोल रहा हूँ, लेकिन मैं एग्जाम्पल के तौर पर चैनल के नाम बता रहा हूँ। ऑन the sports ऐसे ही वर्ड्स लूंगा, अगर कोई चैनल का नाम निकलता है तो उसके लिए सॉरी। देखिए एग्जाम्पल के तौर पर कई सारे ऐसे चैनल होते हैं जो अपने चैनल के नाम को लिखते समय क्या लिखते हैं, कोई भी एक वर्ड ले लिया, जैसे गेमिंग चैनल है तो गेमिंग के लिए उन्होंने लिख लिया गेमर। अब गेमर के आगे क्या लगा दिया है, X Y Z A B C D one two three, गिनती पहाड़ा जो मन में आया उन्होंने लगा दिया। तो क्या हो गया, यहाँ पर गेमर लिख लिया आपने, एक्स वाई जेड लिख लिया। इससे क्या पता चल रहा है कि सपोज मेरा नाम मोहित पांडे है, ठीक है। अब किसी को पता लगेगा कि ये भाई मोहित भाई का चैनल है? नहीं पता लगेगा ना। गेमर एक्स वाई जेड क्या है? आप चैनल का नाम ऐसा लिखो जो आपकी ब्रांड बन जाए। आप अपने नाम से बना सकते हो चैनल, या फिर कोई स्पेसिफिक अच्छा सा नाम, गेमर से रिलेटेड भी बहुत चीजें हो सकती है, बहुत से स्पेसिफिक नाम हो सकते हैं, अच्छे खासे नाम हो सकते हैं, यूनिक नाम हो सकते हैं, लेकिन X Y Z one two three A B C D या ई एफ जी एच ये क्या है यार, गलत है।
इससे एक टाइम पर जब आपका चैनल बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो जाएगा, कंसिस्टेंसी से आप काम कर ही रहे हो, तो आपके चैनल का नाम कोई जान गया, भाई गेमर एक्स वाई जेड ये वाला चैनल है, इस पर आप इस तरह की वीडियोस अपलोड करते हो। लेकिन स्टार्टिंग में आपको चैनल फाइंड करने में भी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि बहुत से लोगों ने ऐसे नाम बनाए X Y Z one two three, एक दो तीन चार, दो का पहाड़ा, तीन का पहाड़ा, बहुत से लोगों ने ऐसा बना रखा। तो चैनल का नाम जब आप रखते हो तो बहुत ही सोच समझ कर, भले उसमें आप टाइम काफ़ी ज़्यादा लगा लो, टाइम टेकिंग होना चाहिए, लेकिन अच्छा खासा एक यूनिक नाम ऐसा लेना चाहिए जो पहले से एग्जिस्ट नहीं करता हो। फिर बात करते हैं चैनल के हैंडल की। वो कभी कभी क्या होता है, बाय डिफॉल्ट लगकर आ जाता है और हम लोग क्या करते हैं उसको वैसा ही लगा रहने देते हैं, सोचते हैं कि हाँ बाय डिफॉल्ट आए अच्छा होगा, तो यार उसको चेंज करो, वो बाय डिफॉल्ट ऐसा ही आ चुका है, उसको आपको चेंज करना है, एक यूनिक बनाना है। जैसे कि सपोज that आपने आ, कोई भी नाम लिख लिया, हम मैंने Digitech Sir नाम लिखा है, तो Digitech Sir अब हमको चेक करना है, Digitech Sir मैंने चैनल का नाम रखा है, अब हमको चेक करना है कि अगर पॉसिबिलिटी हो तो सेम यूजर नेम भी हमको मिल जाए। हमने चेक किया कि Digitech Sir है, अगर Digitech Sir मिल रहा है यूजर नेम हमारा तो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन बाई चांस अगर Digitech Sir ना मिला तो हम इसमें zero one two three A B C D, दो का पहाड़ा, तीन का पहाड़ा, पांच का पहाड़ा, दस का पहाड़ा भाई नहीं लगाएंगे। हम क्या करेंगे, Digitech Sir है तो अगर हमको Digitech Sir नहीं मिला, वैसे मैंने जो नाम लिया था वो यूनिक था क्योंकि मिलना पॉसिबिलिटी थी, क्योंकि हमने यूनिक नाम लिया था ऐसा कि मेरे चैनल का नाम भी मिल जाए और हैंडल का नाम भी। मैं हमेशा ट्राई करता हूं जब भी चैनल का नाम कोई भी रखना चाहता हूं उससे पहले मैं हैंडल नेम से सर्च कर लेता हूं कि इस नाम से या इस हैंडल से कोई है तो नहीं। मैंने क्या किया, एट द रेट लगाया यूट्यूब सर्च में और अपने चैनल का वही सेम जो मैं हैंडल नेम लेना चाहता था वो लिख लिया, सर्च के फिल्टर में गया, वहां से मैंने चैनल चूज कर लिया। अब देखा मेरे इस नाम से कोई चैनल तो है नहीं, नहीं था, मैंने रख लिया। अब क्या है हैंडल नेम में अगर आपको लग रहा है कि Digitech Sir सिंपल नहीं मिला, मैं अपना नाम का एग्जांपल ले रहा हूं, आप अपने नाम का एग्जांपल ले सकते हो। अब मैंने देखा कि हाँ यहाँ पर कोई भी हैंडल नेम नहीं है तो मैंने Digitech Sir सिंपल लिख लिया, वो हमारे लिए यूनिक है और वही बेस्ट है, चैनल नेम और हैंडल नेम मैच कर रहा है। अगर सिंपल Digitech Sir नहीं मिलता है तो हम दो का पहाड़ा, तीन का पहाड़ा, A to Z, one two three नहीं लिखेंगे। हमको क्या करना है, Digitech Sir ऑफिशियली ऐड कर देना है, ठीक है। Digitech Sir ऑफिशियली ये अच्छा लगेगा। अगर ऑफिशियल भी नहीं मिलता तो द Digitech Sir ये तो मिल सकता है, ठीक है। तो हमको क्या करना है, ऊट पटांग चीजें नहीं लिखनी है कि एक दो तीन लिखा हुआ, सी एच एम जे, पता नहीं क्या क्या बवाल उसमें लिखा हुआ, ऐसा नहीं करना। इससे क्या होता है, आपका चैनल सर्च में जल्दी नहीं आता और सर्च में इवन आने भी लगता है तो यार ब्रांड नहीं बन पाता है। तो चैनल नेम और चैनल हैंडल नेम सिंपल होने चाहिए, अट्रैक्टिव होने चाहिए, आपके चैनल से रिलेट करने चाहिए, ठीक है। जो आपका चैनल उससे रिलेट करना चाहिए। मेरा है टेक से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता हूँ, डिजिटली वीडियो अपलोड करता हूँ, तो डिजी, डिजी का मतलब है डिजिटल, टेक का मतलब है टेक्नोलॉजी, दोनों को मैंने इंक्लूड कर दिया, डिजिटेक हो गया। अब सर क्यों लगा, ये भी मुझसे रिलेवेंट कर रहा है क्योंकि मैं एक प्रोफेशनली टीचर हूँ, मुझे सब सर के नाम से जानते हैं, मोहित सर के नाम से जानते हैं, इसलिए मैंने वहाँ पर सर ऐड कर दिया। अब हो गया Digitech Sir, क्योंकि मैं कोचिंग भी देता हूँ, ट्यूशन भी पढ़ाता हूँ, इंस्टीट्यूट भी चलाता हूँ, तो यहाँ पर मैंने Digitech Sir लिख लिया कि यूट्यूब से रिलेटेड भी मैं स्टूडेंट्स को ट्यूशन पढ़ा रहा हूँ, एक तरह से गाइड कर रहा हूँ, तो मेरा हो गया Digitech Sir. अब मुझसे पूरी तरह से रिलेवेंट भी है, मेरे टॉपिक से भी पूरी तरह से रिलेवेंट भी है, तो यार सर्च में भी आता हूँ, धीरे धीरे आप लोगों के सपोर्ट और प्यार से ब्रांड भी बनना है। तो यहाँ पर मैंने बात की दो पॉइंट पे, एक चैनल के नेम पे, एक चैनल के हैंडल पर। अब हम बात करेंगे अबाउट सेक्शन में। बहुत से लोगों के अबाउट सेक्शन देखे हैं, आपके लिए भी मैं एक बात बता रहा हूँ कि अगर आपके अबाउट सेक्शन में भी ये चीज़ें लिखी हैं तो इसको इमीडिएटली आपको चेंज कर देना है। बहुत से चैनल के नाम देखे हैं जहां पर लिखा है हेलो गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इतने subscribers इतने दिन में हो गए। अगर आपको एक हिस्ट्री लगानी कि आपका कब हुआ था सब्सक्राइबर, तो 1000 subscribers का या 100 सब्सक्राइबर जब हुआ था उसकी एक हिस्ट्री सिर्फ लिख दो कि इस डेट में मेरा ये सब्सक्राइबर हुआ। अब वन टू वन आप एक सब्सक्राइबर इस दिन में हुआ, 100 सब्सक्राइबर इस डेट में हुआ, 1000 subscribers इस दिन में हुआ, ऐसा मत लिखो। आपको अगर ये लिखना भी तो सबसे नीचे लिख लो। आपको साथ में क्या ऐड करना है, आपके चैनल से रिलेवेंट टॉपिक्स जो आप अपलोड करते हो। मतलब अगर मैं आपके चैनल पर जा रहा हूं तो मुझे अबाउट सेक्शन से ही पता चल जाए कि आपके चैनल पर किस तरह के टॉपिक्स मिलेंगे, हमको किस तरह से वीडियोस देखने को मिलेंगे। सपोज that आपने लिख दिया हेलो दोस्तों, आपको हमारे चैनल पर यूट्यूब की टिप्स, अनबॉक्सिंग वीडियोस, यूट्यूब के अपडेट से रिलेटेड वीडियोस मिलेगी, कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम से रिलेटेड सॉल्यूशंस मिलेंगे। अब अगर हम आपके चैनल पर जा रहे हैं तो मुझे यहाँ पता लग रहा है भाई अबाउट सेक्शन के अबाउट सेक्शन पर जाके कि अगर मैं इस बंदे के चैनल पर जाता हूँ तो मुझे यूट्यूब टिप्स देखने को मिलेंगी, अगर कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम होगी तो मुझे सॉल्यूशन यहाँ पर मिल जाएगा, यूट्यूब से रिलेटेड अपडेट्स होंगे तो मुझे यहाँ पर मिल जाएंगे। अब मैंने क्या लिख, लिख रखा है कि भाई आए हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दो और आपको इनकी कसम, आपको उनकी कसम, इस बात के लिए सब्सक्राइब कर दो या सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर दो, मैं बहुत गरीब हूँ, मैं अमीर हूँ, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दो। तो यार इससे रिलेटेड चीज़ें मत लिखो। अगर मैं आपके चैनल पर सपोज दे जा रहा हूँ, मैंने लिखा हुआ देखा आपके अबाउट सेक्शन पर कि यार मैं बहुत गरीब हूँ, मुझे पैसे की काफ़ी ज़रूरत है, आए हो तो सब्सक्राइब कर लो, ऐसा इमोशनल चीज़ें लिखोगे तो क्या मैं आपका चैनल सब्सक्राइब कर दूंगा? नहीं करूंगा, क्योंकि मैं सब्सक्राइब तब करूंगा जब मुझसे रिलेटेड आपके चैनल पर वीडियोस मिलेंगी मुझे देखने। देखो यार सब्सक्राइब वैसे भी कोई इतनी जल्दी नहीं करता है, लोग वीडियोस देख के चले जाते हैं, वीडियोस पर views तो मिलियंस आते हैं लोगों के, हजारों views आते हैं, लाखों views आते हैं, क्या इतने subscribers बढ़ते हैं? नहीं, लोग देख के चले जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं। अगर आपके 10 बार वीडियो देखेंगे, उनको 10 बार समझ आ गया, तब 11वीं बार वो आपके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो सिर्फ अबाउट सेक्शन में ये पढ़कर कि यार मैं गरीब हूँ, मुझे पैसे की जरूरत है, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दो, तो क्या लगता है आपको चैनल को सब्सक्राइब करेंगे? इवन ब्रांड अगर कोई आता भी है, सपोज इधर उधर आपके चैनल को देख लेता है, तो वो इन सारी चीज़ों को देखकर या चला जाता है, ठीक है। वो इमोशनली आपसे नहीं टच कांटेक्ट करेगा, वो आपसे किस तरह से कांटेक्ट करेगा कि आपने सारी चीज़ें ऑफिशियली मैनेज कर रखी हैं कि नहीं। तो अगर आप उनको बताओगे कि आपके चैनल पर इस तरह से सारी चीज़ें मिलेंगी तो मे बी आपका चैनल सब्सक्राइब हो जाए, ठीक है। तो आपको अपना अबाउट सेक्शन वेल मेंटेन रखना है, क्या चीज़ें लिखना अपने टॉपिक से रिलेटेड, जिस तरह से टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हो वो सारी चीज़ें आपको ब्रीफली बतानी कि इस तरह से वीडियोस हम अपलोड करते हैं, इस दिन में इतनी वीडियोस आती हैं, इस इस टॉपिक पर वीडियोस आती हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, name, handle name, about section. अब बात करते हैं प्रोफाइल लिंक्स। देखिए प्रोफाइल लिंक्स बहुत से लोग क्या करते हैं, जो डिस्क्रिप्शंस होते हैं, अबाउट सेक्शन होता है, उसी में वो Instagram ID, Facebook ID, Snapchat ID, Twitter ID, जो अभी एक्स चल रहा है, इन सारी आईडीज़ को वो अबाउट सेक्शन में लिख लेते हैं। जिसका कारण क्या रहता है, अबाउट सेक्शन में जब आप लिंक लगाते हो तो वो क्लिकेबल नहीं रहते हैं, उन पर आप क्लिक नहीं कर सकते, वो हाईलाइट नहीं होते हैं। तो आपको वहाँ पर लिंक भी नहीं लगाना है क्योंकि वहाँ पर उनका कोई भी यूज़ नहीं रहेगा। आपकी जो लिंक यार लगी होगी अबाउट सेक्शन में, उस लिंक को सेम टू सेम कोई टाइप करके अपने सर्च बॉक्स पर नहीं जाएगा। क्या करेगा, अगर किसी को जरूरत होगी तो ऐसी लिंक होनी चाहिए कि क्लिक करें उस सोशल मीडिया पर वो रिडायरेक्ट हो जाए। ऐसा नहीं होगा कि उस लिंक को कोई सर्च करे, इसलिए क्योंकि वहां पर वो सर्चेबल है नहीं, क्लिकेबल है नहीं, सिर्फ लिखा हुआ है, तो वहां पर आप मत लगाइए। अलग से सेटिंग्स में जब आप YouTube स्टूडियो की सेटिंग्स में जाओगे तो वहां पर आपका लिंक के लिए लगाने के लिए हैंडल नेम आता है। अब तो वाई टी स्टूडियो में भी आ रहा है, जो आपका मोबाइल एप्लीकेशन होता है, वहां से भी सेटिंग्स से आप एडिट पर जाओगे, सेटिंग्स पर जाओगे तो आपको लिंक लगाने का एक मौका मिल जाता है, एक ऑप्शन आता है, वहां से आपको लिंक लगाना है। जिससे क्या होगा, आपके अबाउट सेक्शन के नीचे लिंक का ऑप्शन एक अलग से टैब आ जाएगा, उस पर आप क्लिक करोगे तो आप अपने सोशल अकाउंट पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। वो काम क्यों होगी, तो आपको अबाउट सेक्शन में नहीं लिखना है, सेटिंग से जाकर लिंक वहीं पर लगाना है, ठीक है। ये एक प्रोफेशनल तरीका है, बाकी उसमें जो लिखते हो वो बहुत ही गलत तरीका है, ना क्लिकेबल है, उसका कोई भी यूज नहीं है, ठीक है। तो हमने बात की नेम पर, चैनल के हैंडल पर, अबाउट सेक्शन पर, प्रोफाइल लिंक्स पर। अब हम बात करते हैं प्रोफाइल पिक्चर पर। बहुत से लोग क्या करते हैं, जैसे कि गेमिंग चैनल है या टेक चैनल है, कोई भी कुकिंग चैनल है, तो वो क्या करते हैं, एक गेम जो गेम खेलने वाला होता है, बोल सकते हैं माउस या फिर गेम पैड जो भी होता है, यार मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा, जिससे गेम खेला जाता है, ठीक है, तो उसी की फ़ोटो लगा देते हैं, या फिर कोई पीसी की फ़ोटो लगा देते हैं जिस पे कोई गेम चल रहा है, या फिर कोई अवतार की लगा देते हैं, कोई करेक्टर की इमेज लगा देते हैं। तो वो आपको यार नहीं करना है। आप या तो अपने चैनल का जो नाम होगा, जो आप एक सेलेक्ट करोगे, चैनल के नाम से एक प्रो, प्रोफेशनल लोगो बनाओ। अगर आप नहीं बना सकते तो यार यूट्यूब पर देखो, बहुत से लोग लोगो बनाकर दे देंगे, नहीं बना पा रहे हो तो सीखिए, सी, क्योंकि सीखना बहुत जरूरी है। आप कब तक किसी और से बनवाओगे, कुछ ना कुछ तो आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। तो सीख कर कोई एक प्रोफेशनल लोगो बना लो, या फिर अगर आप अपने आप को ब्रांड बनाना चाह रहे हो तो अपनी कोई भी इमेज जो कि प्रोफेशनल डीपी आप डिजाइन करके उसको लगाना है, अपने चैनल से रिलेवेंट होना चाहिए। कोई भी ऐसे भी माउस का, मॉनिटर का, कोई भी करेक्टर का आप मत लगाओ। बहुत से लोग कुकिंग से रिलेटेड होते हैं तो खाने की पिक लगा देते हैं, ठीक है। आप अपनी इमेज अगर नहीं लगाना चाह रहे हो, वैसे आप अपनी इमेज को ब्रांड बनाओ, अपनी इमेज को ही डेकोरेट करके बहुत अच्छी प्रोफाइल पिक्चर बनाकर आप लगा सकते हो।
वन बाई वन स्क्वायर में होता है वही लगाना है, इधर उधर नहीं लगाना, कट जाता है, ठीक है, कोई भी अदर साइज नहीं लेना है। और अगर आप अपनी इमेज नहीं लगाना चाह रहे हो तो अपने चैनल का हैंडल का नाम लगाकर आप बहुत अच्छे, जैसे कि चैनल का नाम ले लिया, सपोज दैट कोई भी मैं एक चैनल ले लेता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर चैनल का नाम है विकास कुकिंग, तो अब ये बंदा अपनी इमेज नहीं लगाना चाह रहा तो विकास कुकिंग डीपी पे लगा लिया और उससे रिलेटेड जो भी टैगलाइन बहुत से लोग लगाते हैं, टैगलाइन जैसे वो बोलते हैं, जैसे कि मेरा है Digitech Sir चैनल का नाम है तो मेरा टैगलाइन जो है बी टेक्निकल बी मॉडर्न। आप हमारे चैनल पर टेक्निकल बनेंगे और मॉडर्न बनेंगे। वैसे कुकिंग से रिलेटेड, गेमिंग से रिलेटेड हो सकते हैं, तो चैनल का नाम और टैगलाइन लगाकर आप बहुत ही अच्छी अट्रैक्टिव डीपी बना सकते हो। उस चीज़ को लगाइए, one by one square size में लगाइए, ठीक है। इसी के साथ में आप बैनर भी अपने चैनल से रिलेवेंट लगाइए। ये सारी चीज़ें जब आपके चैनल से रिलेवेंट होंगी तो आपको बहुत से लोग, इसमें मैं इंक्लूड नहीं करूंगा, बस शॉर्ट में बताना चाह रहा हूं कि अपने चैनल से रिलेटेड आपको टैग्स, कीवर्ड्स हमेशा हर पोस्ट में यूज़ करने हैं और चैनल के सेटिंग्स में जो कीवर्ड्स लगते हैं वहां पर भी यूज़ करना है। ये सारी चीज़ें अगर आप कर लेते हो तो आपका चैनल बेसिक से जीरो से एडवांस हो जाएगा, आपका चैनल सर्च में भी आने लगेगा और ब्रांड बन जाएगा। आपके चैनल पर कोई विजिट करेगा तो देखेगा चैनल का नाम जो मैच कर रहा है, हैंडल नेम मैच कर रहा है, अबाउट सेक्शन प्रोफेशनली आपने लिखा हुआ है, उस पर प्रोफाइल लिंक्स जो होती है प्रोफेशनली मेंशन किए, डीपी कोई देख रहा है तो आपके चैनल से रिलेटेड है, वही आपको टॉपिक्स भी मिल रहे हैं, तो प्रोफेशनली आपका चैनल बन चुका है, आपका चैनल काफ़ी अच्छा लग रहा है, ब्रांड भी आपको अप्रोच कर सकती है क्योंकि उनको भी लगेगा हाँ जो बंदा YouTube channel बनाए हुए है, वीडियोस अपलोड कर रहा है, वो प्रोफेशनली अपने चैनल को मैनेज कर रहा है। जब आप अपने चैनल को प्रोफेशनली मैनेज ही नहीं कर पाओगे तो यार ब्रांड स्पॉन्सरशिप आपको कैसे मिलेंगे, क्योंकि आप, मुझे नहीं लगता फिर किसी को अप्रोच कर पाओगे ब्रांड्स के लिए। तो इस तरह से आप अपने चैनल को प्रोफेशनली रखिए। अगर आप चैनल से अर्निंग करना चाह रहे हो और चैनल कोई ब्रांड बनाना चाह रहे हो तब के लिए। बाकी अगर आप ऐसे मौज मस्ती में यार वीडियोस अपलोड कर रहे हो तो यार किसी भी तरह से करो, आपकी मर्जी है। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट्स करके बताना इनमें से आपकी कितनी चीज़ें आपके चैनल से मैच करती हैं और आप ये अब करने जा रहे हो या फिर नहीं। बाकी आपको पता है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को ऑन कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसी काफ़ी सारी वीडियोस मिलती रहेंगी। मिलते हैं नई वीडियोस के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री श्याम।